यूपी के जन्पद हापुर में महिला करमचारी दुआरा एक विरद को पीटने का मामला सामने आया है जन्पद की गड़ तहसील छेतर के SDO कार्याले में तैनाथ महिला करमचारी ने एक बुजर्ग की पिटाई सिर्फ इसलिए कर दी क्योंकि विरद उपबोक्ता ने महिला करमचारी को मैडम बोल कर काम जल्दी करने के लिए कह दिया था तबी गुसाई महिला करमचारी ने विरद की चपल से पिटाई करनी शुरू कर दी महिला करमचारी ने विरद को पबली के सामने चपलों से जम कर पीटा और सब के सामने अवद्र व्यवार भी किया मामला सत्रह जुलाई का बताया जा रहा है जानकारी के अनुसार विदुत विभाग के स्डियो कार्याले में महिला करमी तैनाथ है विरद ने विदुत विभाग की महिला करमचारी से उसका काम करने को कहा जिस पर महिला ने बुजर्ग उपभोकता की चपल से पिटाई करनी शुरू कर दी महिला करमचारी ने बुजर्ग पर आरोप लगाया है कि वह काराले में शराप के नशे में आया था और महिला से बत्तमीजी करने लगा लेकिन महिला करमचारी ने अपने अधिकारियों से शिकायत नहीं की और कानून हाथ में लेकर बुजुर्ग की पिटाई करनी शुरू कर दी घटना के बाद मामला गर्माना शुरू हुआ तो वही घटना के बाद से ही महिला करमचारी अब छुटी पर चल रही है मामले में पीडित बुजुर्ग ने बताया कि बिजली का बिल जादा आने पर उसको सही कराने विदुत विवाक के ऑफिस गया था अगली दुना जिन्में सनीवार उलतवार इसमें पहर सौमार में गया यह जेई साब की निया उन्होंने लिख दिया चायकम करने की नहीं तो मैं फूस फिर अपनी उसमें लिख दिया और उसमें लेकर मैं चले था झी मे में उसके बादे में कोई सिक ईनहीं करिए में ना हमें उसी से जो कुछ हो गया सो ठीक है और आखाओ को हम बुजूर्ग आदमी है हम अपने इज़त की वजे से हमने किसी से जो है कोई सिकायत भी नहीं करिए लगोंते हैं उसके बात में दो दन के लिए कुझी बन्रहे कर दो है91 कोई ईज़ोंसやって करीब एक गंटे बाद भी जब अधिकारी नहीं आये तब उनका फोन नमबर वहाँ पर मौझूद महिला करमचारी से मांगा तो महिला करमचारी विरद पर भड़क गई और विरद के साथ अबदर व्यावार करते हुए विरद पर ही गाली कलोच का आरोप लगा कर चपलों से पिटाई करनी शुरू कर दी पर आपको अच्छी लगे तो कमेंट करें लाइक करें और शेयर करें एडिटर इन चीफ इकबाल सेफी के साथ नदीम नकवी टाइम 24 न्यूज रेचानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले